तो आप लोगों ने वीडियो का थंबनेल देखा तो जान चुके मैं किस टॉपिक पर बात करने वाला हूँ। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में बात करने वाला हूँ e shram card के बारे में। e shram card किस तरीके से आप अपने mobile phone की मदद से बना सकते हो। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर आपका उम्र जो है 16 साल से लेकर उनसठ साल के बीच में है तो आप लोग e shram card को बना सकते हो। e shram card को बनाने के लिए सबसे पहले आपके पास एक आधार कार्ड होना चाहिए और आधार कार्ड में आपका फ़ोन नंबर लिंक होना चाहिए। उसके बाद आपके पास चाहिए एक बैंक अकाउंट। अगर आपके पास बैंक अकाउंट है फिर भी आप लोग जो है यहाँ पे e shram card को बना सकते हो। e shram card को कैसे बनाया जाता है पूरी जानकारी इस वीडियो में आप लोगों को live proof step by step बताने वाला हूँ। साथ ही आप लोगों को तो छोटी और नंदी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर लेना, चैनल पे ना तो सब्सक्राइब कर लेना कि किसी तरह का लेटेस्ट और फॉर्मेट वीडियो आपको इस चैनल पे देखने को मिलते रहते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं मोबाइल की स्क्रीन पे। फ्रेंड्स, तो आज के अपने मोबाइल के स्क्रीन पे सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने mobile phone में क्रोम ब्राउजर एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आप लोग सामने कुछ इस तरह का जो इंटरफेस देखने को मिल जाता है। ऊपर की साइड में देख सकते हो कि आप लोग सामने एक सर्च बार का आइकन देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले आपको इस सर्च वाले आइकन पे क्लिक कर देना है। जैसे कि आप लोग सर्च वाले आइकन पे क्लिक कर दोगे उसके बाद आपको टाइप करना है e shram card. जैसे कि आप लोग e shram card लिख के सर्च करोगे आप लोग सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। सबसे पहले देख सकते हो कि आप लोगों के सामने एक फर्स्ट वेबसाइट ओपन हो जाता है जिसका नाम है e shram card online registration. आपको इसी पे क्लिक कर देना है। जैसे कि आप लोग इस पर क्लिक कर दोगे आप लोग सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। सबसे पहले आप लोग देख सकते हो लिखा हुआ है Aadhaar card link mobile number. अब यहाँ पर जो है आपके आधार कार्ड में जो भी मोबाइल नंबर लिंक है आप लोगों को यहाँ पे फिल कर देनी होगी। तो चलिए हम सबसे पहले क्या करते हैं, अपने फ़ोन नंबर को यहाँ पे फिल कर देते हैं जो हमारा आधार कार्ड में लिंक है। जैसे कि मैंने अपने जो है फ़ोन नंबर को फिल कर दिया है। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो नीचे की तरफ में लिखा गया है यहाँ पे इंटर कैप्चा। अब सिंपली आपको क्या करना है, जो भी ये कैप्चा लिखा हुआ है यहाँ पे आप लोगों को सही सही जो है इस कैप्चा को आप लोगों को यहाँ पे फिल करना पड़ेगा। तो चलिए हम सबसे पहले क्या करते हैं, अपने जो कैप्चा है उसे अच्छे तरीके से हम लोग यहाँ पे फिल कर लेते हैं। कैप्चा गलत ना होना तो फिर से आपको जो है यहाँ पे एक कैप्चा सेंड बदलने का भी ऑप्शन है, तो आप लोग यहाँ से अपने कैप्चा को जो है फिर से रीसेट करके आप लोग न्यू कैप्चा को मंगा सकते हो। तो फाइनली मैंने यहाँ पे जो अपने कैप्चा को फिल कर दिया है। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को नो नो वाले आइकन पे टैप करना है और नीचे की तरफ में आपको सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देना होगा। तो जैसे कि आप लोग सेंड ओटीपी पे क्लिक कर दोगे आपके फ़ोन नंबर पे जो है एक ओटीपी जाएगा जो आधार कार्ड से लिंक है। तो फाइनली हम थोड़ा दिन यहाँ पे वेट करेंगे और फिर यहाँ पे अपने ओटीपी आने का थोड़ा वेट करते हैं, उसके बाद हम आगे का प्रोसेस आपको बताते हैं। तो फाइनली फ्रेंड्स यहाँ पर जो है मेरा ओटीपी आ चुका है और हम यहाँ पे अपने ओटीपी को फिल कर देते हैं। उसके बाद आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पे सबमिट वाले आइकन पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। जैसे कि आप लोग सबमिट वाले आइकन पे क्लिक कर दोगे आप लोग सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। ऊपर की साइड में देख सकते हो कि आप लोग सामने लिखा हुआ आ रहा है आधार नंबर। अब यहाँ पे क्या करना है, अपने आधार नंबर को जो है यहाँ पे आप लोगों को फिल करना पड़ेगा। तो चलिए हम सबसे पहले अपने आधार नंबर को यहाँ पे फिल कर देते हैं।
तो फाइनली फ्रेंड्स मैंने जो है यहाँ पे अपने, यहाँ पे जो है अपने आधार नंबर को फिल कर दिया हुआ है। अब सिंपली आप लोग क्या करना है, यहाँ पे एक ओटीपी का आइकन आएगा तो आप लोगों को ओटीपी वाले आइकन पे टैप कर देना है। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो इंटर कैप्चा पे फिर से आप लोग क्या करना है, ये जो आप लोगों का कैप्चा है यहाँ पे आप लोगों को सही सही जो है फिल कर देना होगा। तो चलिए हम सबसे पहले जो है अपना कैप्चा को जो है यहाँ पे अच्छे तरीके से यहाँ पे फिल कर लेते हैं। उसके बाद मैं आगे का प्रोसेस जो है आप लोगों को बताता हूँ। उससे पहले मैं आप लोगों को बता दूँ कि यहाँ पर जो है आप लोगों का अपना कैप्चा जो है सही सही फिल करना है। कैप्चा फिल करने के बाद आपको सिंपली क्या करना है, नीचे की तरफ में देख सकते हो आप लोग सामने I agree का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले आपको I agree पे क्लिक कर देना है और जैसे कि आप लोग I agree पे क्लिक कर दोगे उसके बाद आप लोगों को सबमिट का आइकन देखने को मिल जाएगा। सिंपली आपको सबमिट वाले आइकन पे क्लिक कर देना है। जैसे कि आप लोग सबमिट वाले आइकन पे क्लिक कर दोगे आपके नंबर पे एक ओटीपी जाएगा और सिंपली आपको क्या करना है, उस ओटीपी को यहाँ पे आप लोगों को फिल करना पड़ेगा। तो चलिए हम अपने ओटीपी को जो है यहाँ पे फिल कर देते हैं। फाइनली फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे अपने ओटीपी को फिल कर दिया है। उसके बाद आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हो वैलेट भी आप लोगों को क्लिक कर देना है। जैसे कि आप लोग वैलेट पे क्लिक कर दोगे यहाँ पे आप लोग सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। नीचे की साइड में आप लोग आओगे तो यहाँ पे आपका आधार कार्ड का जो भी आप लोगों का डॉक्यूमेंट होगा यहाँ पे आप लोगों का शो करने लगेगा, जो भी लोकेशन होगा वो यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पे I agree पे टिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे जो है टिक कर देना है continue to enter other details पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे कि आप लोग इस पर क्लिक कर दोगे आप लोग सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। यहाँ पर देख सकते हो कि आपके नंबर पे जो जो रजिस्ट्रेशन हो रहा है यहाँ पे आपका फ़ोन नंबर आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, इमरजेंसी जो है आप लोगों को एक फ़ोन नंबर देना पड़ेगा, जो आपके घर में किसी का भी आपको फ़ोन नंबर यहाँ पे फिल कर देना होगा। तो चलिए हम यहाँ से अपने फ़ोन नंबर को फिल कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो आपको एक ईमेल आईडी फिल करना है। अगर आप लोग देना चाहते हो ईमेल आईडी तो दे सकते हो या आप लोग इसे छोड़ सकते हो। उसके बाद फ्रेंड्स आपको क्या करना है, यहाँ पर देख सकते हो आप लोगों को मैरिड स्टेटस सेट यहाँ पे सेलेक्ट करना है। आप मैरिड हो या अनमैरिड हो, तो हम यहाँ पे जो है नेवर यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं क्योंकि अभी जो हमारा है शादी यहाँ पे नहीं हुआ है। नीचे की तरफ में जब आप लोग आओगे तो यहाँ पर देख सकते हो आप लोगों को एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा फादर्स नेम। अब सिंपली आपको क्या करना है, अपना फादर्स का नाम यहाँ पे आप लोगों को टाइप कर देना है। टाइप करने के बाद यहाँ पर देख सकते हो आप लोगों को सोशल कैटेगरी का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आपको इस पर टैप करना है और टैप करने के बाद यहाँ पे आप कौन सी जाति से आते हो यहाँ पे आप लोगों को सिलेक्ट कर लेना होगा। तो चलिए मैं यहाँ से ओबीसी को सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आपको नीचे की तरफ में आना है और नीचे की तरफ में आने के बाद यहाँ पर देख सकते हो आप लोगों से पूछा जा रहा है कि आपका ब्लड ग्रुप क्या है। तो आपको सिंपली क्या करना है, इस कोने पे यहाँ पे आप लोगों को टैप करना है और जो भी आप लोगों का ब्लड ग्रुप है उसे यहाँ पे आप लोग जो है यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो। पर फ्रेंड्स अगर आप लोगों के पास पता नहीं है तो आप इसे भी छोड़ सकते हो। नीचे की तरफ में जब आप लोग आओगे तो यहाँ पर देख सकते हो कि आप लोगों को एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा जहाँ पे लिखा हुआ है नॉमिनी डिटेल्स। अब यहाँ पे आपको अपना नॉमिनी में नाम देना जिसको भी है उसका यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना नाम लिखना पड़ेगा, जिसको भी आप नॉमिनी में नाम देना चाहते हो।
उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो कि आप लोगों को एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे नवनी में जिसका नाम दे रहे हैं उसका डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे फिल करना है। उसके बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हो आप लोगों को ऑप्शन देखने को मिल जाएगा कि वो जनरल है या मेल है या फीमेल है, यहाँ पे आप लोगों को सिलेक्ट कर लेना होगा। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हो आप लोगों को पूछा जा रहा है कि यहाँ पे रिलेशनशिप जो है उससे क्या है, तो आप लोगों को यहाँ पे अपने रिलेशनशिप को जो यहाँ पे फिल करना पड़ेगा। तो चलिए मैं इतना सारा डॉक्यूमेंट को जो है यहाँ पे फिल कर देता हूँ, उसके बाद आगे का प्रोसेस मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि आप लोग पूरा यहाँ पे डिटेल्स अच्छे तरीके से फिल कर लेना। उसके बाद आपको सिंपली क्या करना है, आपने फिर से जो भी डिटेल्स आपने फिल किया है उसे अच्छे तरीके से चेकआउट करने के बाद आपको यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे कि आप लोग सेव एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे, आप लोग सामने यहाँ पे जो है आप लोग कुछ इस तरीके ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर देख सकते हो कि सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पे बोला जा रहा है होम स्टेट। अब यहाँ पे क्या करना है, जैसे आप लोग सेलेक्ट करोगे यहाँ पे आप लोगों को सबसे पहले अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं बिहार से हूँ तो सबसे पहले यहाँ पे मैं बिहार सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद नीचे की तरफ में आओगे तो यहाँ पर देख सकते हो आप लोगों को फिर से एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा होम फिर होम डिस्ट्रिक्ट। अब यहाँ पे आपको जो है अपना डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करना होगा। तो चलिए मैं यहाँ से अपना डिस्ट्रिक्ट को जो है यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद मैं आगे का प्रोसेस जो है आपको बताता हूँ। जो भी आप जहाँ से भी जो, जो भी डिस्ट्रिक्ट हो यहाँ पे आपको अपना डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि आप लोग डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट कर लोगे उसके बाद आपको नीचे की तरफ में आना है और यहाँ से आप लोगों को पूछा जा रहा है हाउस, यहाँ पे हाउस नंबर। अब यहाँ पे जो है आप लोग किसी भी कोई भी चीज़ जो है यहाँ पे टाइप कर सकते हो, तीन चार जितना चाहे उतना टाइप कर सकते हो। उसके बाद नीचे की तरफ में आओगे तो यहाँ पर देख सकते हो आप लोग सामने जो है ये ऑप्शन एक ऑन हो जाता है, पर इसको छोड़ देना है। अगर आप लोग चाहो तो इसे फिल कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो आप लोग सामने देखने को मिल जाएगा स्टेट का। अब सिंपली आपको क्या करना है, कौन से स्टेट से हो आपको स्टेट यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। तो सिंपली आपको क्या करना है, स्टेट सेलेक्ट करने के लिए आपको इस बारे एलो पे क्लिक कर देना है। जैसे कि एरो पे क्लिक कर दोगे उसके बाद जो भी स्टेट है यहाँ पे स्टेट का नाम शो होने लगेगा। आप जिस भी स्टेट से हो आपको स्टेट सेलेक्ट कर लेना है। मैं बिहार से हूँ तो मैं यहाँ पे सिंपली बिहार को सिलेक्ट कर लेता हूँ। बिहार को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर देख सकते हो आप लोगों को डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाएगा। सिंपली आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के लिए फिर से आपको इस एरो पे क्लिक कर देना होगा। जैसे कि एरो पे क्लिक कर दोगे आप लोग सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अब सिंपली आपको यहाँ पे अपना डिस्ट्रिक्ट को जो है यहाँ पे खोल लेना होगा। तो फाइनली मैं मुजफ्फरपुर से हूँ तो फिर से मैं मुजफ्फरपुर को सिलेक्ट करूँगा। उसके बाद नीचे की तरफ में आओगे तो यहाँ पर देख सकते हो आप लोगों के सामने जो है सब डिस्ट्रिक्ट का ऑप्शन देखने को मिलेगा। फिर से आपको इसी एरो पे क्लिक करना है और एरो पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको जो है अपना सब डिस्ट्रिक्ट को जो यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। तो चलिए मैं यहाँ से अपने सब डिस्ट्रिक्ट को जो है यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। मैं हूँ यहाँ से मैं बनुराज मोतीपुर से, तो मैं सिंपली यहाँ पे बनुराज मोतीपुर को जो है यहाँ पे सेलेक्ट कर लूँगा। आप जहाँ से भी वहाँ पे आप सेलेक्ट कर लेना। जैसे कि आप लोग सेलेक्ट कर लोगे उसके बाद नीचे की तरफ में देख सकते हो आप लोग सामने जो है यहाँ पे पूछा जा रहा है पिन कोड। अब आपका जिला का कौन सा पिन कोड है, आपको यहाँ पे अपना पिन कोड को फिल कर देना होगा जो आपके आधार कार्ड के पीछे जो है नंबर होगा, लिखा होगा वहाँ पे पिन कोड, आपको यहाँ पे अपने पिन कोड को फिल कर देना होगा। तो चलिए मैं यहाँ से जो है अपने पिन कोड जो है यहाँ पे फिल कर देता हूँ। पिन कोड फिल करने के बाद आपको सिंपली क्या करना है, नीचे की तरफ में आप लोग देख सकते हो यहाँ पे जो है आप लोगों को एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो आपको सिंपली फिर से इस एरो वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और एरो वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपसे यहाँ पे जो है कितने वर्ष का एक्सपीरियंस है आपको यहाँ पे अपना एक्सपीरियंस को सिलेक्ट करना है। तो सिंपली हम एक ईयर्स जो है आपको सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद आपको सिंपली क्या करना है, नीचे की साइड में देख सकते हो यहाँ पे आप कितने वर्ष से रहे हो उसके बारे में बताया गया है। तो आप जितने भी वर्ष से रह रहे हो इतना आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना होगा। तो चलिए मैं यहाँ से पंद्रह से बीस सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पर देख सकते हो आपको फिर से एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा सेम सेव एंड कंटिन्यू का, आपको फिर इसी पे क्लिक कर देना है। जैसे कि आप लोग इस पर क्लिक कर दोगे आप लोग सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। नीचे की तरफ में आओगे तो यहाँ पे आप लोगों को सिंपली जो है यहाँ पे आप एजुकेशन सेलेक्ट करना होगा। तो चलिए मैं सबसे पहले एजुकेशन पे क्लिक करता हूँ और जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप लोग सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। आप कौन से सेक्टर पढ़ाई करते हो, कौन कौन चीज़ करते हो, यहाँ पे आप लोगों को सिलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो मैं यहाँ से जो है अपने सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो फाइनली यहाँ पे हम लोग चेकआउट कर लेते हैं। तो फाइनली फ्रेंड्स यहाँ पे जो है मैं ये वाला सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद नीचे की तरफ में आओगे यहाँ पर जो है आपसे पूछा जा रहा है कि आप कितना तक पढ़ाई की हो, तो यहाँ पे अपना एजुकेशन जो है यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद नीचे की तरफ में आओगे तो यहाँ पे आप लोगों से पूछा जा रहा है कि आप एक मंथली के अंदर में कितना अर्न करते हो, मतलब कितना पैसा कमाते हो। तो उसके लिए आपको सेलेक्ट करने के लिए फिर से आपको इस एरो वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना होगा और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपना सेलेक्ट कर लेना होगा। तो फाइनली फ्रेंड्स यहाँ पे मैं दस हज़ार सेलेक्ट कर लेता हूँ और जैसे कि सिलेक्ट कर लोगे उसके बाद आपको सिंपली क्या करना है, नीचे की तरफ से फिर से आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा सेव एंड कंटिन्यू का, आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। जैसे कि आप लोग इस पर क्लिक कर दोगे उसके बाद आपके सामने जो है आपका बैंक डिटेल्स जो है यहाँ पे फिल करने का ऑप्शन आ जाएगा। अब फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हो आप लोगों के सामने जो है यहाँ पे पूछा जा रहा है, तो आपको सबसे पहले यहाँ पे जो है आप किस क्षेत्र में काम करते हो उसके लिए आप लोगों को यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। तो चलिए मैं सबसे पहले इस पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पे आप जिस भी क्षेत्र में काम करते हो उस क्षेत्र को आपको यहाँ पे टाइप करना पड़ेगा। तो चलिए मैं सबसे पहले यहाँ पे अपने क्षेत्र को टाइप कर लेता हूँ। तो फाइनली जैसे आप लोग सर्च करोगे तो आप लोग सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। जिस भी आप क्षेत्र में काम करते हो उस क्षेत्र का जो यहाँ पे नीचे में नाम देखने को मिल जाएगा। आपको सिंपली क्या करना है उसको सेलेक्ट कर लेना होगा। सेलेक्ट करने के बाद उसके बाद देख सकते हो नीचे की तरफ में आप लोगों से पूछा जा रहा है कि आपके पास कितना साल का जो एक्सपीरियंस है आपको काम करने का, जो आप क्षेत्र में काम सेलेक्ट किए हो आपको यहाँ पे एक्सपीरियंस सेलेक्ट करना पड़ेगा। तो फाइनली मैं यहाँ से जो है अपने एक्सपीरियंस को जो है यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पे जो है नीचे की साइड में आओगे और यहाँ पर देख सकते हो आप लोगों के सामने एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा सेकेंडरी। अब सिंपली आपको क्या करना है, इसे आप लोग फिल करना चाहो तो कर सकते हो या आप लोग इसे छोड़ सकते हो। नीचे की तरफ में जब आप लोग आओगे तो यहाँ पर देख सकते हो आप लोगों के सामने एक ऑप्शन देखने को मिलेगा सेव एंड कंटिन्यू का, आपको सिंपली सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना होगा।
जैसे कि आप लोग सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर दोगे, उसके बाद यहाँ पे आप लोग सामने आ जाता है बैंक अकाउंट का डिटेल्स, यहाँ पे आप लोगों को फिल करना पड़ेगा। तो सबसे पहले आपको देख सकते हो यहाँ पे आपका ऑप्शन देखने को मिल जाएगा अकाउंट नंबर। उसके बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कन्फर्म अकाउंट नंबर। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो अकाउंट होल्डर नेम, जो जिसका भी आप लोग यहाँ पे अकाउंट नंबर डाल रहे हो उसका यहाँ पे अकाउंट होल्डर नेम यहाँ पे टाइप कर देना है। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो आप लोग सामने जो है I F C code fill कर देना होगा। उसके बाद बैंक का नाम फिल करना है। उसके बाद आपको ब्रांच का नाम यहाँ पे फिल करना है। जैसे आप लोग I F C code लिखोगे ये ऑटोमेटिक जो है आपका फिल हो जाएगा। तो चलिए मैं इतना सारा जानकारी को जो है सबसे पहले फिल कर लेता हूँ। तो फाइनली फ्रेंड्स जो भी मेरा डिटेल्स है बैंक अकाउंट का वो मैंने पूरा यहाँ पे फिल कर दिया है। उसके बाद फिर से आपको क्या करना है, यहाँ पर देख सकते हो सेव एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। जैसे कि आप लोग सेव एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे, आप लोग सब जो है आपका e shram card बन के यहाँ पे तैयार हो चुका होगा। अब फाइनली फ्रेंड्स आपको क्या करना है उसके बारे में आप लोगों को बता देता हूँ। तो यहाँ पे जो भी आपने e shram card के लिए अप्लाई किया था यहाँ पे आप लोगों का बन के रेडी हो चुका होगा। अब सिंपली आपको क्या करना है, नीचे की साइड में आप लोगों को चले जाना है और यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पर देख सकते हो आप लोग सामने आई यहाँ पे जो है एक बॉक्स आएगा, इसको आपको क्लिक करके आपको सही का टिक कर देना होगा। जैसे कि सही की टिक पर कर दोगे उसके बाद आपको सिंपली सबमिट वाला आइकन पे फिर से आपको टैप करना होगा। तो चलिए मैं सबमिट पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे कि आप लोग सबमिट वाले आइकन पे क्लिक कर दोगे, आप लोग सामने जो है नीचे की साइड में आपका e shram card बन के तैयार हो चुका होगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो आप लोगों का e shram card जो है यहाँ पे तैयार हो चुका है। अगर आप लोग इसको चाहते हो आप अपने पीडीएफ में डाउनलोड करना, तो सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पे डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। और जैसे कि आप लोग डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे, यहाँ पे आप लोगों का e shram card जो है यहाँ पे तैयार हो चुका होगा। तो चलिए मैं यहाँ पे सबसे पहले जो है इसको डाउनलोड्स कर लेता हूँ। तो फाइनली देख सकते हो कि हमारा जो है e shram card यहाँ से बन के तैयार हो चुका है और यहाँ पे डाउनलोड भी हमारा होना तैयार हो चुका है। उसके बाद हम सिंपली क्या करेंगे, नीचे की साइड में देख सकते हो कंप्लीट रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कर देंगे। जैसे कि हम लोग कंप्लीट रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कर देंगे, यहाँ पे हम लोगों का जो है कंप्लीट रजिस्ट्रेशन हो चुका है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर देख सकते हो थ्री लाइन का ऑप्शन देखने को मिलेगा। सिंपली आपको थ्री लाइन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा और जैसे कि थ्री लाइन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे, उसके बाद आपको डाउनलोड वाले ऑप्शन में चले जाना है। और जैसे कि डाउनलोड वाले ऑप्शन पे चले आओगे, यहाँ पे आप लोगों का e shram card का जो है यहाँ पे आप लोगों का अपना पीडीएफ देखने को मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स आशा करता हूँ मेरे बताया इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगे। वीडियो कोई भी पार्ट क्लिप अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर ना तो सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसी तरह का लेटेस्ट और फॉर्मेटिव वीडियो आपको इस चैनल पर देखने को मिलते रहते हैं। चलिए फिर मिलता हूँ आपको अगला इंटरेस्टिंग नॉलेज वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए, बाय बाय।